नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस वीडियो में। मेरा नाम है Sunil Chaudhary, founder Just Bazaar and your digital success coach. मैं मदद करता हूं आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखने में और ऐसे साधन तैयार करने में जिनसे आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसिव इनकम आ सके, आपका बिजनेस बहुत तेज़ी से ग्रो हो सके और आपके सारे सिस्टम सेटअप हो सकें। इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम छोटी दिवा छोटी दीपावली की, राइट। छोटी दीपावली, chhoti Diwali को नरक चतुर्दशी भी कहा जाता है। नरक चतुर्दशी थोड़ा सा अजीब सा नाम है, और इसे काली चौदस भी कहा जाता है। और ये हिंदुओं का एक महत्वपूर्ण त्यौहार है chhoti Diwali. बहुत से लोगों को नहीं पता होता कि chhoti Diwali कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये दूसरा दिन है पाँच दिन के पाँच दिन के दीपावली सेलिब्रेशन का। पाँच दिन का दीपावली सेलिब्रेशन क्या होता है? आ, जैसे कि करवा चौथ, सॉरी हाँ very very sorry for that, Dhanteras पहला दिन हो गया, दूसरा दिन chhoti Diwali, और तीसरा दिन हो गया मेन दिवाली, और चौथा दिन हो गया गोवर्धन, और पांचवा दिन हो गया भाई दूज। तो ये पाँच दिन का जो है दिवाली का त्यौहार है, इसको पाँच दिन का दिवाली का त्यौहार कहा जाता है, बट ये पाँच दिनों के लगातार त्यौहार हैं। तो जो छोटी दीपावली का जो महत्व है वो सांस्कृतिक है, धार्मिक है और ऐतिहासिक भी है। तो कुछ बातें मैं आपको बताने वाला हूँ छोटी दीपावली के बारे में। सबसे पहली बात कि बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत। अब इसमें ज़्यादातर लोगों को ये लग सकता है कि भाई ये श्री राम, भगवान श्री राम के जीवन से रिलेटेड है। नहीं, ये भगवान श्री राम के जीवन से रिलेटेड नहीं है chhoti Diwali. Chhoti Diwali रिलेटेड है लॉर्ड कृष्णा, भगवान कृष्ण के जीवन से, जब उन्होंने नरकासुर नाम के राक्षस को मार दिया था। तो भगवान कृष्ण ने नरकासुर को हराया और उसको मारा इसी दिन पर। किस दिन पर? छोटी दीपावली के दिन। तो इस दिन को भी माना जाता है कि बुराई के ऊपर अच्छाई का दिन है। और ये छोटी दीपावली का जो त्यौहार है वो इस बात का प्रतीक है कि हमारे जीवन से जो अंधेरा है वो मिट गया है, क्योंकि कृष्ण जी ने नरकासुर को मार दिया। दूसरी महत्वपूर्ण बात है छोटी दीपावली को लेकर कि इस दिन भी हम साफ़ सफाई करते हैं और प्यूरिफिकेशन करते हैं। और ये जो साफ़ सफाई है सिर्फ घर की नहीं होती है। छोटी दीपावली पर हम अपनी मानसिक साफ़ सफाई भी करते हैं, अपनी जो हमारे विचारों में जो गंदगी है उसकी भी साफ़ सफाई करनी है, हमें जो हमने गलतियाँ की हैं, जो पाप किए हैं उनकी भी साफ़ सफाई है। तो इसका ये सबके अपने अपने तरीके हो सकते हैं, बट इसको स्पिरिचुअल भी आ, मतलब साफ़ सफाई करने का जो त्यौहार है माना जाता है, राइट। तो मानसिक साफ़ सफाई भी ज़रूरी है। उसके बाद तीसरा पॉइंट है, chhoti Diwali के दिन खास पूजा पद्धति का पालन किया जाता है। जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, हम छोटी दीपावली पर बहुत ख़ास कुछ नहीं करते हैं, बट जो लोग धार्मिक प्रोसीजर्स को मानते हैं वो स्पेशल पूजा करते हैं छोटी दीपावली के दिन भी। स्वास्थ्य, समृद्धि और खुशी के लिए खास पूजा की जाती है उनके द्वारा, और इस पूजा पर भगवान का धन्यवाद किया जाता है जो भी उनकी तरफ से हमें हमारे जीवन में अच्छा हो रहा है। और ये जो छोटी दीपावली है उसको माना जाता है कि हम अपने जीवन में झांकें, अपने लाइफ स्टाइल पर, अपने जीवन पर विचार करें कि सब कुछ सही हो रहा है या कुछ सुधार की आवश्यकता है, राइट। पांचवा पॉइंट है, छोटी दीपावली को काफ़ी जोश के साथ मनाया जाता है, काफ़ी काफ़ी जोश के साथ मनाया जाता है छोटी दीपावली को। और बहुत कम हमें मतलब इसका आभास नहीं होता है, पर छोटी दीपावली के दिन भी हम लोग जो, हम तो बचपन से यही करते आ रहे हैं कि भाई पटाखे फोड़ लिए, सब कर लिए, बट इसमें मतलब जो लोग धार्मिक हैं वो रंगोली वगैरह बनाते हैं और रंगीन जो पाउडर होते हैं उनका इस्तेमाल करते हैं, पटाखे तो फोड़े ही जाते हैं और मिठाई विठाई भी बांटी जाती है। तो छोटी दीपावली बहुत कम लोग मनाते हैं, बट मेरी इस वीडियो के बाद मेरा निवेदन रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा मनाएं छोटी दीपावली को। और छोटी दीपावली वाले दिन जो आखिरी पॉइंट है वो है हमारा सामाजिक बंधन, सोशल बॉन्डिंग, राइट। तो छोटी दीपावली पर जो सबसे मजबूती की जा सकती है जिस काम में, वो है हम अपने परिवारों को और समाज को ज़्यादातर एक साथ लेकर आएँ और एक दूसरे को बधाइयाँ दें, शुभकामनाएँ दें, मिठाइयाँ बांटें और जो हमारा सामाजिक जो मजबूती है उसको और मजबूत करें, जो भी हमारे बैर भाव हैं उनको मिटाएं, सारी कम्युनिटी एक साथ आए, मिलजुल कर रहें और खुशी मनाएं। जो भी पुरानी प्रॉब्लम्स हैं उनको माफ़ करें, अपनी प्रॉब्लम्स को माफ़ करें, दूसरी लोगों ने कोई आपके साथ गड़बड़ घोटाला किया है उसको भी माफ़ कर दें। कुल मिलाकर छोटी दीपावली पर खुशियाँ ज़्यादा मनाएं और भगवान का धन्यवाद करें, साफ़ सफाई अपने घर की भी करें और अपने शरीर की और मानसिक साफ़ सफाई भी करें, सांस्कृतिक साफ़ सफाई भी करें और समाज के साथ जुड़कर रहें, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उसका मतलब ये नहीं है कि मैं कोई भगवान का दूत हूँ, मैं आप जैसा ही हूँ, मैंने भी बहुत सारी गलतियाँ की हैं। तो मेरा इस वीडियो को बनाने का शायद एक कारण ये है कि मैं अपनी गलतियाँ सुधार रहा हूँ। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और आप क्या करने वाले हैं छोटी दीपावली पर ख़ास। और chhoti Diwali के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप गूगल कीजिए, यूट्यूब पर और वीडियो देखिए और अपनी जो नॉलेज है उसको थोड़ा सा बढ़ाइए, अपनी धार्मिक नॉलेज को और मजबूत कीजिए, राइट। और अगर डिजिटल स्किल्स सीखना चाहते हैं और वेबसाइट बनाना चाहते हैं, बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, तो उन सब चीज़ों के लिए आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ। भगवान के आशीर्वाद से मैं उन चीज़ों में मास्टर हूँ। और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मेरा एक कोर्स है जिसकी कीमत रहती है लगभग बीस हज़ार, बट फ़िलहाल उसके ऊपर 85% से ज़्यादा डिस्काउंट है। फ़िलहाल आप उसको ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। लाइफ टाइम का कोर्स है, दो क्लास आपको हर हफ्ते मिलती हैं और फुल सपोर्ट, कंप्लीट सपोर्ट मिलती है। आज के ज़माने में डिजिटल स्किल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं दोस्तों, राइट। तो आप सभी को छोटी दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं चाहूँगा आप मेरा कोर्स ज्वाइन करें जिससे आपको बहुत मजबूती मिलेगी। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।